खबरों की शुरुआत करते हैं योगी आदित्यनाथ के उस बयान से जिसमें उन्होंने आज तक से कहा कि वो दीपावली के मौके पर खुशखबरी लेकर अयोध्या जा रहे हैं। योगी के इस बयान पर सियासत ने जोर पकड़ लिया।
अच्छी खबर लेकर ही अयोध्या जाएंगे, आप भी आइए अच्छी खबर के लिए।
उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज तक के संवाददाता कुमार अभिषेक से बातें तो बहुत सारी की, लेकिन इस एक वाक्य को सुनकर हर किसी के कान खड़े हो गए। योगी आदित्यनाथ दिवाली के मौके पर अयोध्या जा रहे हैं, ये जानकारी तो पहले से ही थी, लेकिन अब वो अयोध्या के लिए खुशखबरी लेकर जा रहे हैं। इस पर कयासबाजी का मैराथन शुरू हो गया है। पहले सुनिए योगी जी की पूरी बात।
न्यायालय के वर्तमान फैसले और तिथियों को देखते हुए हमें थोड़ा धैर्य रखना चाहिए, प्रतीक्षा करनी चाहिए और आगे भी जो होगा अच्छा होगा। आपको क्या लगता है कि अच्छी खबर लेके नहीं जाएंगे? अच्छी खबर लेकर ही अयोध्या जाएंगे, आप भी आइए अच्छी खबर के लिए।
अयोध्या विवाद का केस सुप्रीम कोर्ट में है। अगली सुनवाई जनवरी में होने वाली है और फैसले की तारीख का पता नहीं है, लेकिन इससे पहले ही खुशखबरी के अलग अलग मायने निकाले जा रहे हैं।
उनके पास विकास के कोई मुद्दे नहीं है, विकास पे आदमी वोट नहीं देगा, तो अब फिर से वही ध्रुवीकरण की राजनीति इन्होंने शुरू कर दी है।
लेकिन ऐसे मुख्यमंत्री जो खुद चार्ज शीटेड है और अपनी कलम से सीबीआई को कहते हैं कि मुझे प्रोसिक्यूट न करो, उनसे यही आशा है कि वो झूठ बोले और जनता को गुमराह करे।
दिवाली में वो शुभकामनाएं देंगे और दिवाली का वो तोहफा कुछ देंगे, लेकिन ram mandir बाबरी मस्जिद से मुतालिक कोई बात है ही नहीं ऐसी कि जिसको सामने लाया जाए।
दिवाली के ठीक एक दिन पहले अयोध्या के राम की पौड़ी पर योगी आदित्यनाथ दिवाली मनाएंगे, जहां भव्य तैयारियां की जा रही हैं। यहां लाखों की तादाद में दिए जलाए जाएंगे और सबसे अहम होगा कोरिया की फर्स्ट लेडी का बतौर चीफ गेस्ट आगमन। पहली बार 15 फीट का एक भव्य दीप बनाया गया है, जिसे योगी आदित्यनाथ प्रज्वलित करेंगे। भगवान राम की तकरीबन 25 फुट ऊंची प्लास्टर ऑफ पेरिस की प्रतिमा भी होगी और साथ में हनुमान जी की भव्य मूर्ति बनाई जा रही है।
इस साल भी अयोध्या की दिवाली भव्य दिवाली होगी। पिछले साल लाखों दिए जलाकर एक रिकॉर्ड बनाया गया था और इस बार भी वही तैयारी है, लेकिन उससे कहीं ज्यादा बड़ी। कई तरह की तैयारियां हैं। इस वक्त देख सकते हैं भगवान राम की एक ऊंची प्रतिमा बनाई जा रही है, प्लास्टर ऑफ पेरिस की प्रतिमा है।
अब समाज का हर तबका इंतजार कर रहा है योगी आदित्यनाथ के अयोध्या आगमन का, जब सीएम साहब की खुशखबरी का खुलासा होगा। बनवीर सिंह के साथ कुमार अभिषेक, अयोध्या, आज तक।